ट्राइसोसोरस मरा हुआ है, तो भाई इसका मीट मैं निकाल सकता हूँ। ओ भागो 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 भागो, अल्फा रैप्टर भाई ऐसा कैसे हो गया? तो हे हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का ark survival evolved में। तो भाई कैसे हो यार आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत ही मस्त होंगे, व्यस्त होंगे और तंदुरुस्त होंगे, क्योंकि भाई लोग आज हम कुछ टेम करने वाले हैं। बट उससे पहले मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि भाई थोड़े से चेंजेस किए हैं मैंने घर में, और चेंजेस क्या है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर ये एक चार दीवारी बनाई है जिसमें कि मैं अपने डायनोस जो हम टेम करेंगे वो डायनोस को जो है हम यहाँ पे रखने वाले हैं। और गाइज ये देखिए, ये एकदम मस्त लगता है भाई, देख रहे हो क्या बढ़िया लग रहा है यहाँ पे। इसमें गाइज हम अपने डायनोस को रखेंगे ताकि यहाँ पर जो आसपास जो है वाइल्ड डायनोस जो हैं वो हमारे डायनोस को नहीं मार पाएँ, क्योंकि गाइज जो वाइल्ड डायनोस होते हैं ना वो आपके डायनोस को मार सकते हैं। और यहाँ पर मैंने गेट लगाया है और ये मैंने दीवारों के ऊपर लगाई है रेलिंग। तो रेलिंग बनाना बहुत ही ईजी है, आप यहाँ पर रेलिंग सर्च कर सकते हैं। तो ये वाला वुड रेलिंग लगाया मैंने और एक एक दीवार लगाई है और नीचे फाउंडेशन है। और यहाँ पर ये डायनासोर गेट है, तो ये एक लकड़ी का गेट और मैंने एक दरवाज़ा लगाया है। और हाँ गाइज एक और बात यार, यहाँ पे किसी का ना अर्जेंटेविस है सामने, देखो वो किसी ने टेम करके यहाँ पे छोड़ दिया है यार, ऐसे थोड़ी होता है यार, अपने डायनोस का ध्यान रखना चाहिए। तो गाइज आज हम दो डायनोस टेम करने वाले हैं, बट उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि मैंने अपने सारे के सारे इनग्राम्स अनलॉक कर लिए जिस जिसकी जरूरत पड़ने वाली है। यार वो काम बहुत बोरिंग होता है, इसलिए मैंने पहले ही करके रखा है। ये रही स्मिथी। तो गाइज हम एस प्लस की स्मिथी बनाएंगे और इसको बनाने के लिए मेटल इनगोट चाहिए। तो मेटल इनगोट हमारा बनेगा आ, फर्नेस में, है ना, फोर्ज बोलते हैं ना उसको शायद से, ये रहा, ओके रिफाइनिंग फोर्ज बोलते हैं, ये बनाना पड़ेगा हमें। और इसके लिए तो हमारे पास सामान पूरा है, तो हम ये बनाएंगे गाइस। कितने हम बनाएंगे इनको, ऐसा करते हैं हम ये चार बना लेते हैं, है ना, तो चार बना लेते हैं हम। तो हमारा रिफाइनिंग फोर्ज आ गया। इसके अंदर क्या होगा कि इसके अंदर हम जो मेटल को जो है ना वो पिघला पाएंगे आराम से। और भाई मेटल जब पिघल जाएगा तो आप लोग समझते ही हो कि हमारे पास मेटल आ जाएगा और उस मेटल से हम बहुत सारी बढ़िया बढ़िया चीज़ें जो है हम बना सकते हैं। जैसे कि हम वर्क बेंच बना सकते हैं, जिसको इसमें स्मिथी कहा जाता है वर्क बेंच को। और उसके अलावा यार हमें खाने वाने का भी इंतज़ाम करना पड़ेगा अब। और मैं यहाँ पे लगाने वाला हूँ इनको, और ये बहुत ही बढ़िया लगता है दिखने में।
और इनके अंदर जो है हम लकड़ियाँ डाल के हम कोल को हम जो है लकड़ी से चारकोल बना सकते हैं, जिससे हम गन पाउडर बना सकते हैं। और उसके अलावा हम इसके अंदर आयरन को जो है ना वो बना सकते हैं। मतलब हमें सिर्फ लकड़ी और आयरन रखना पड़ेगा और वो इसमें मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। अब मेरे पास पहले से ही थोड़ा सा आयरन पड़ा हुआ था तो मैं इसको मेल्ट करूँगा। और मुझे पॉलीमर भी मिला था यार, यहाँ पर एक बत्तख जैसी ही होती है, उससे मुझे पॉलीमर मिला था। और एक मुझे ये गोल्डन कलर का अंडा मिला है। और ये आ, क्या नाम है, ये डी फर्टिलाइज है, मतलब इसमें इसमें से बच्चा नहीं निकलेगा। और ये ख़राब भी होने वाला है भाई तीन मिनट बाद। तो ऐसा करता हूँ मैं इसको खा जाता हूँ, कम से कम मेरी भूख तो मिटेगी। <laughs> और क्योंकि यार वो ख़राब होने वाला था तो इससे अच्छा था यही है ना कि खा ही जाऊँ मैं उसको। तो चलो भाई थोड़ी सी लकड़ियाँ उठा लेता हूँ और ये लकड़ियाँ आधी आधी मैं डाल दूँगा इसमें। और थोड़ा थोड़ा सा इसके अंदर हम ये मेटल डाल देंगे हंड्रेड हंड्रेड करके, और इसको स्टार्ट कर देते हैं। तो ये मेटल होना शुरू हो गया भाई। ये बहुत धीरे धीरे होगा, इसीलिए मैंने चार फर्नेस लगाए हैं। तो इसके अंदर भी हंड्रेड हंड्रेड मेटल डाल देते हैं और ढाई ढाई हज़ार वुड डाल देते हैं। और सेम इसमें भी यही करूँगा मैं। और उसके अलावा गाइज हमें एक स्मिथी बनानी पड़ेगी, और स्मिथी के लिए हमारा सामान जो है रेडी होना शुरू हो ही गया है, जिसके अंदर हम क्रॉसबो बनाएंगे। और तब तक मैं एरो बना लेता हूँ। एरो मैंने खोले तो हैं, हाँ ये रहे ना एरो। तो मैं टू हंड्रेड एरो बना लेता हूँ। तो गाइज एरो बनने जो है शुरू हो गए हैं, और बस अब मुझे अंदर जाके देखना है कि भाई ये काम हो रहा है क्या नहीं हो रहा मेटल वेटल का। तो मेटल तो बनना शुरू हो गया है, साथ के साथ कोल भी बनना शुरू हो गया है। तो अब हमें स्मिथी बनानी है, और स्मिथी हमारे इन्वेंट्री में ही बन जाती है। तो ये रही स्मिथी, यानी कि वर्क बेंच, जिसमें हमारा आने वाला सारा काम होगा। तो एक बना लेते हैं, और स्मिथी भी बनना शुरू हो गई है और एरो भी बनना शुरू हो गए हैं। अब हमें एक क्रॉसबो बनाना है और ट्रैंक एरो बनाने हैं, ठीक है। तो सारा ही सामान मैं नीचे सेटअप करने वाला हूँ, या मैं सोच रहा हूँ कि ऊपर सेटअप कर दूँ। नहीं यार नीचे ही सेटअप करते हैं, ऊपर हम थोड़े डायनो वाइनो रख लेंगे, बाकी सामान हम नीचे ही रखते हैं, वो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो भाई हमारी स्मिथी बनना शुरू हो गई है, हमारे जो है स्टोन एरो बन के तैयार हो गए हैं। और ये रही हमारी वर्क बेंच, जिस पे हमारा अब आने वाला सारा काम होगा। तो वर्क बेंच मैं यहाँ पे रख देता हूँ, थोड़ी सही लगेगी यहाँ पे, इधर सही लगेगी ना वर्क बेंच। अरे दिख जा भाई कहाँ है। ओके ये एफ पी पी में जाके ही लगेगी, तो थोड़ा ठीक से सेटअप रखना होगा हमें इसको कि दीवार से थोड़ी टच हो जाए, ना ज़्यादा आगे ना ज़्यादा पीछे। ओके ये परफेक्ट सेटअप हुई है भाई। और ये हमारी स्मिथी है जिसके अंदर हम जो है अब बहुत सारी चीज़ें बनाएंगे। तो आप देख सकते हो ये एस प्लस की स्मिथी है, इसमें एक मोड है एस प्लस। एस प्लस में क्या होता है कि हमें स्टोरेज ज़्यादा मिल जाता है नॉर्मल से, ठीक है। तो अब हम बनाने वाले हैं क्रॉस बो।
ये रहा क्रॉसबो। तो क्रॉसबो बनाने के लिए हमें मेटल चाहिए और वुड चाहिए और फाइबर चाहिए। तो भाई ये सब चीज़ें हैं हमारे पास। तो ये बन गया भाई क्रॉसबो, ठीक है। और गाइस देखो एक तरीका तो ये होता है कि भाई मैं इसमें चीज़ें जो है ना ऐसे उठा उठा के, ठीक है, ऐसे उठा उठा के, और एक मिनट, ये उठाई, ये उठाई, ये उठाई, ये उठाई, ऐसे उठा उठा के डाल के लेके आऊँ, ठीक है। एक तो ये तरीका होता है, और दूसरा तरीका होता है कि मैं यहाँ से ही चीज़ें पुल कर लूँ। इसको पुल बोलते हैं। ये जो है ना, अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो सारा सामान, जिस भी सामान पे मैं क्लिक करके और ये पुल करूँगा और मुझे जितनी क्वांटिटी में बनाना है, जैसे दो, तेईस, दो सौ चौंतीस, तो मैं यहाँ पे क्वांटिटी सेलेक्ट करके अब जितना भी रिसोर्सेज होगा मैं यहाँ से पुल कर सकता हूँ, ठीक है। जैसे कि अगर मैं ये चीज़ बनाना चाहूँ और मैं पुल करूँगा तो ये मुझे बता देगा कि मेरे पास कौन सा कौन सा रिसोर्सेस नहीं है इसको बनाने के लिए घर में, ठीक है। इसकी एक रेंज होती है घर के, एक मतलब एक रेंज होती है, लिमिटेड रेंज होती है, अनलिमिटेड नहीं होती। मैं सिर्फ अपने घर के अंदर आके ही बना सकता हूँ ये चीज़ें। तो देखिए मेरे पास इतनी सारी चीज़ें नहीं है इसको बनाने के लिए। तो सेम यही बात है। तो गाइस क्रॉसबो हमारा बन चुका है और स्टोन एरो हमारे बन चुके हैं। अब हमें एक बनानी है टेबल, ठीक है। आ, हमें एक सिंपल टेबल बनानी है। तो देखिए टेबल तो ये रही भाई। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक टेबल बनाऊँगा। अब टेबल बनाने का एक रीज़न है, ठीक है, और वो क्या रीज़न है मैं आप लोगों को बताऊंगा अभी जल्दी। तो ये आ गई भाई हमारी टेबल, और इस टेबल को हम लगा देते हैं भाई साहब अपना यहाँ पे, ठीक है। और टेबल बनाने का रीज़न अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो भाई ये आ गई हमारी टेबल, ठीक है, एकदम परफेक्ट सेटअप हुई है। अब हमें बनाना पड़ेगा मोर्टल एंड पेस्टल। अब ये मोर्टल पेस्टल क्या होता है मैं आप लोगों को समझा देता हूँ भाई। मोर्टल पेस्टल जैसे कि आप घरों पे देखते हो ना अपने आ, कि भाई वो एक सामान कूटने वाला चीज़ होती है, मोम दस्ता बोलते हैं जिसको। तो ये मोम दस्ते की तरह ही होता है आपका मोर्टल एंड पेस्टल। मोम दस्ते को इंग्लिश में मोर्टल एंड पेस्टल बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें पेस्ट वगैरह तैयार होते हैं बनके। तो इसमें हमें एक नारकोटिक बनाना पड़ेगा। अब नारकोटिक क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। एक तरह की ड्रग्स होती है जो कि जड़ी बूटियों से बनती है। और इसमें जड़ी बूटियाँ क्या होती हैं, इसमें जड़ी बूटियाँ होती हैं भाई आपका ये बेरीज, ठीक है। तो बेरीज मेरे पास रखी है, एक खतरनाक बेरी होता है जिसको हम बोलते हैं नार्को बेरी, ठीक है। नार्को बेरी एक तरह की ड्रग्स होती है ये। तो ये हमारे पास नार्को बेरी है। अब नार्को बेरी को और ये सड़े हुए मीट को, ये सड़ा हुआ मीट है जो कि सड़ चुका है, इन दोनों को मिला के एक ड्रग्स बनाई जाती है जिसको नार जिसको बोलते हैं हम आ, एक ड्रग्स बनाई जाती है। देखो ये लिखा भी हुआ है इस पर ड्रग्स, ठीक है। इस पर क्लिक करूँगा तो ये ये बनती है एक चीज़, क्या नाम है इसका, इसका नाम है नारकोटिक। तो ये नारकोटिक ये दो चीज़ों को मिला करके बनती है। ये देखो आ गया ना ऑप्शन, मुझे पचास बन रही है तो मैं पचास बना लेता हूँ। अब इसको बनाने से क्या होगा, इसको बनाने से है ना, अगर हम इसको अपने तीर पे अप्लाई करते हैं ना, मतलब अपने स्टोन एरो पे अप्लाई करेंगे इसको, तो क्या होगा कि हमारा तीर जो है ना वो एकदम जहरीला बन जाएगा, बेहोश करने वाला। तो मैं इससे अपने डायनोस को बेहोश कर सकता हूँ और उनको खाना खिला के उनको अपना पालतू बना सकता हूँ, यानी कि उनको टेम कर सकता हूँ। तो ये है इसका बेसिक मेथड। जैसे कि मैंने अभी एक ले लिया है, तो इसमें एक ट्रैंक एरो बनता है। ये देखो ये रहा ट्रैंकोलाइजर, जो कि दो चीज़ से बनता है, स्टोन एरो से और नारकोटिक से। तो ये बन गया हमारा ट्रैंकोलाइजर एरो। अब क्या होगा कि अब मुझे जो भी तीर चलाना है ना, जैसे अभी इसमें स्टोन एरोज डले हुए हैं, तो अगर मुझे अपना नारकोटिक एरो चलाना है तो मैं इसको सिंपली ड्रैग करूँगा ऐसे, और मैं तैयार हूँ भाई अपना नारकोटिक एरो चलाने के लिए। ये देखो इसने नारकोटिक एरो लगा लिया है और सिंपली मैं इसको आराम से चला सकता हूँ, ठीक है। तो गाइज़ ये कुछ इस तरीके से काम करता है भाई। और मैं तैयार हूँ अभी टेम करने के लिए, बट मुझे अभी और नारकोटिक चाहिए, और नारकोटिक के लिए थोड़ा सा मुझे इंतज़ार करना पड़ेगा क्योंकि हमें नार्को ट्रैंक एरो बनाना है। तो चलो यार थोड़ी देर वेट कर लेते हैं, तब तक हम खाने के लिए थोड़ा सा सामान ले लेते हैं। सो गाइज़ मेरे पास जो है फिफ्टी एरोज आ गए हैं। अब हमें क्या है कि एक, एक अच्छे से लेवल का ट्राइक ढूंढना है, यानी ट्राइसोसोरस ढूंढना है। और उस वो ट्राइक देखते हैं, अगर हमारे घर के पास भी एक ट्राइक है तो देखते हैं कितने लेवल का है वो। चलो भाई ढूंढते हैं उसको, हमारे घर के पास ही था वो। बस वो ये है कि ये डी स्पॉन ना हो गया हो, क्योंकि ये गायब भी हो जाते हैं कभी कभार और कहीं और स्पॉन हो जाते हैं। तो गाइज़ ये स्पॉट कहीं और नहीं गया, ये हमारे घर के पास ही है। तो चलो देखते हैं कितने लेवल का है। अभी देखो मेरे पास ग्लास तो है नहीं, एक ग्लास बनता है स्पाई ग्लास, इसको देखने के लिए दूर से कि ये कितने लेवल का है। बट अभी मेरे पास ग्लास तो नहीं है, तो मुझे इसके पास जाके देखना पड़ेगा। ये मुझे मारेगा नहीं क्योंकि ये एक पैसिव ये एक पैसिव डायनासोरस है, तो जब तक मैं इसको छेड़ूंगा नहीं ना, जब तक ये मुझे मारेगा नहीं। तो भाई ये बीस लेवल का है मेल, तो भाई इतने कम लेवल का तो मैं टेम नहीं करूँगा, एक अच्छे लेवल का ही मुझे टेम करना है। तो मैं थोड़े से और देखूंगा आसपास। और ये फंस गया है भाई किसी चीज़ में, पता नहीं। तो मैं थोड़े से और देखूंगा आसपास ट्राइक कि मुझे कोई अच्छे लेवल का ट्राइक मिल जाए। भाई यहाँ पर भी एक ट्राइक है मेरे घर के थोड़ी सी दूरी, तो चलो भाई देखते हैं इसको कितने लेवल का ये। ओ भाई ओ भाई गाइस ये एक सौ चालीस लेवल का है, वाडू हैक। तो भाई इसको पकड़ना सबसे बेस्ट रहेगा यार, ये एक सौ चालीस लेवल का है। और भाई इसकी हाइट देखो क्या मस्त लग रही है, कलर भी अच्छा है इसका यार, ब्लू ब्लू सा है थोड़ा, ग्रे ग्रे सा और ब्लू ब्लू सा। तो चलो यार इसको टेम करते हैं, अपने ट्रैंक एरो निकालता हूँ। और इसको टेम करने के लिए ना इसकी इन्वेंट्री में हमें मैजो बेरी रखनी होती है, जो कि मेरे पास है थोड़ी सी। और I hope कि यार ये इतने एरोज में काम हो जाए, क्योंकि ये ये अच्छा लेवल है एक सौ चालीस लेवल, क्योंकि एक सौ पचास लेवल तो इसमें मैक्स है। तो भाई ये एक सौ चालीस लेवल का, तो इसका लेवल अप करके ये बहुत अच्छा हो जाएगा। तो जैसे मैं इसको एरो मारूंगा ना ये मेरा पीछे लगेगा। और भाई ट्राइक को टेम करने का सबसे बढ़िया तरीका होता है उसके हेड पे कभी भी मत मारना, क्योंकि इसका हेड पे एक शेल लगा हुआ होता है जो कि जल्दी सी काम नहीं करता। मतलब बोल सकते हो कि ये एक तरह की शील्ड होती है इसका हेड के आगे। और कभी भी ये मेल और फीमेल एक साथ होना तो इनको कभी भी मत छेड़ना भाई, पुंगे बजा देंगे तुम्हारे, ठीक है। तो मैं इसके बैक साइड में मारूंगा, क्योंकि यहाँ बैक साइड पे मारने पे है ना आ, ये ज़्यादा डैमेज देगा, ठीक है। तो भाई मैंने लग, मार दिया इसको और अब ये मेरा पीछा करेगा और ये शायद मुझे मार भी सकता है अभी। तो अगर मैं मर जाऊँ तो भाई कोई नई बात नहीं है, ठीक है। और देखो मैं इसके अगर हेड पे मारूंगा ना तो बहुत ही कम डैमेज देता है। और मैं कोशिश, अरे भाई इनने तो उछाल दिया मेरे को बहुत पीछे तक भाई। तो गाइज अब ये ऐसे ही मारता रहेगा मुझे, तो मुझे इसको भाई कैसे ना कैसे करके टेम करना है। अरे यार ये मार रहा है मुझे भाई, ऐसे तो ये मुझे मार ही देगा भाई। तो भाई मुझे इसको जल्दी से टेम करना होगा। और देखो पाँच का डैमेज आया था, अभी आया था ना पाँच का डैमेज। तो ऐसे ही मुझे इसको इसके बैक साइड में मारना होगा ताकि अच्छा डैमेज दे पाऊँ। बट भाई पाँच का ही डैमेज आ रहा है यार, मुझे इसके बैक साइड में मारना होगा, वरना ये टेम ही नहीं हो पाएगा भाई। अरे यार शिट, अबे मैंने किसी को बेहोश कर दिया यहाँ पे। नहीं नहीं नहीं, ओ यार यहाँ पे एक पेट्राडोन भी है, मैं चाहूँ तो उसको भी टेम कर सकता हूँ। तो भाई ये मुझे मारना शुरू हो गया है और भाई ये पता नहीं कितने तीर और खाएगा। और भाई मेरे मेरा स्टैमिना भी जा रहा है धीरे धीरे। ओके ये स्लो हो गया है, ये फंस गया क्या? नहीं फंसा नहीं था ये यार, फंस जाता तो अच्छा रहता। तो मुझे पेड़ों के बीच में से जाना पड़ेगा ये, ताकि ये फंसता रहे। और भाई मेरे तीर जो है ना इसको लग नहीं रहे ठीक से। ओके यार मुझे फेस पे नहीं मारना यार, इसके मेरे पास थर्टी एट एरो बचे हैं। तो ये भागना शुरू नहीं यार, ये भागना शुरू, अरे यार ओ यार ये पानी में क्यों जा रहा है भाई? नहीं यार, अरे हाँ पानी से बाहर आ जा यार, क्योंकि अगर ये पानी में बेहोश हो गया ना तो ये मर जाएगा यार, इसकी सांस रुक के। तो मुझे इसको पानी के बाहर ही बेहोश करना होगा। और ये बेहोश होने वाला है, ये लड़खड़ाने लग गया है। वो चार्ज कर रहा है ये, हट जाओ पीछे। अरे नहीं फंस गया मैं, अरे भाई मैं फंस गया, ओह निकल गया मैं। भाई मेरा हेल्थ ने फिफ्टी परसेंट डाउन कर दिया है। और भाई ये कितने एरो लेगा यार, बेहोश नहीं हो रहा अभी तक।
अरे यार ये कितने एरो खाएगा भाई, ये मैक्स लेवल का यार, तभी इतना टाइम लगा रहा है बेहोश। अच्छा ये भाग रहा है, इसका मतलब ये बेहोश होने वाला है। जब भी डायनो बेहोश होने वाला होगा ना वो आपसे दूर भागेगा, बट मुझे लग नहीं रहा ये दूर भाग रहा है। यार गिर जा ना भाई, बेहोश हो जा। इतना टाइम लगा रहा है बेहोश होने में यार, हद है। तो ये दूर भाग रहा है, इसका मतलब ये बेहोश होने वाला, और ये हो गया बेहोश। तो फाइनली गाइज हमारा पहला डायनोस बेहोश हो गया है। और इसका टॉर्पिडिटी मैं आपको दिखाता हूँ क्या होता है। देखो अनकॉन्शियस, यानी इसका जो टॉर्पिडिटी जो है बिल्कुल अनकॉन्शियस हो गया है। अब इनको टेम करने का सबसे बेस्ट और सबसे बढ़िया तरीका मैं आप लोगों को बताता हूँ। जब इसका फूड लेवल थोड़ा कम हो जाए ना, तो आप इसके इन्वेंट्री में ये जो है मेजोबेरी ये ना डालिए, ये मेजोबेरी से टेम होता है। और अगर आप लोगों को किसी भी डायनो को टेम करने में प्रॉब्लम आती है कि भाई वो क्या फूड खाएगा, कितना खाएगा, कितनी देर में टेम हो जाएगा, तो गाइज एक ऐप होती है डोडोडेक्स, आप उस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कीजिए, डोडोडेक्स। उसके अंदर सभी डायनोस का दिखाया गया है कि वो किस चीज़ से टेम होते हैं और किस चीज़ से जल्दी टेम होते हैं, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती है जिससे जल्दी टेम होते हैं ये। तो ये तो सिर्फ मेजोबेरी से और बेरीज से टेम होता है ये, बट एक मेजोबेरी एक ऐसी है जिससे थोड़ा जल्दी टेम होता है। तो अगर इसका फूड लेवल गिर जाएगा ना और तब मैं इसकी इन्वेंट्री में फूड डालूंगा तो ये झट से टेम हो जाएगा, मतलब फट से टेम हो जाएगा, मुझे टाइम नहीं लगेगा। तो चलो भाई मैं इन्वेंट्री में इसकी फूड डाल देता हूँ और ये फूड खाना शुरू करेगा और देखते हैं कितनी देर में टेम होता है। चलो ये पहली बाइट ली इसने, छः परसेंट बारह परसेंट हो गया। तो ये जल्दी टेम हो रहा है भाई, मतलब ये बहुत जल्दी टेम हो जाएगा। तो अभी इसका फूड बार जो है फुल हो गया है, तो ये थोड़ी देर बाद बाइट लेगा, ये मतलब थोड़ा टाइम लेगा। तो गाइज हमारा पहला ट्राइक जो आ गया है और इसका नाम मैं देने वाला हूँ मोटू <laughs> क्योंकि भाई ये मोटी देंगे इसका नाम हम, क्योंकि ये फीमेल है ना। तो गाइज ये हमारी पहली है मोटी, और ये मोटी हमारी टेम हो चुकी है और इसको हम फॉलो करा लेते हैं। अगर आप टी दबाते हो तो ये आपको फॉलो करती है और आपके पीछे पीछे चलेगी, ऐसे करके देखो, ये देखो आ रही है ना पीछे पीछे। और अगर आप इसको यू दबाते हो तो ये आपको अनफॉलो करेगी और एक जगह पे खड़ी रहेगी। और आप टी को प्रेस करके रखते हो तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन आते हैं, पैसिव, न्यूट्रल और अटैक my target. अब ये तीन जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आप इसको न्यूट्रल रख दोगे ऐसे करके तो ये क्या करेगा, न्यूट्रल मोड पे है ना ये अपने आप को डिफेंस करेगा, मतलब कोई इसको मारने आएगा ना तो ये उसको मार देगा, और अगर इससे ज़्यादा बड़ा हुआ तो ये भाग जाएगा वहाँ से, ठीक है। और पैसिव का मतलब होता है ये किसी को भी नहीं मारेगा और ये एक जगह पे खड़ा रहेगा, और इसको कोई मारने आएगा ना ये तभी भी मर जाएगा, ये किसी को भी अटैक नहीं करेगा। ये होता है पैसिव मोड। और अटैक my target जो मोड होता है ना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अटैक my target होता है कि अगर मैं जिसको भी मारने जाऊंगा ना ऐसे करके किसी भी डायनोस को मारूंगा, ये भी उसको मारने लग जाएगा, ठीक है। मतलब और या फिर कोई डायनो मुझे मारने आएगा ना, ये मेरी रक्षा करेगा उससे। तो ये अटैक my target बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो अभी तो मैं इसको पैसिव पे रखूँगा, क्योंकि पैसिव पे ये वाला मोड, ये वाला जो डायनोसोरस है इसको पैसिव पे रखना ही ठीक होता है। तो चलो भाई मैंने इसको फॉलो करवा लिया है और इसको घर तक लेके चलते हैं। और और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं इस गेम में, हम धीरे धीरे आप लोगों को समझाएंगे। तो अब हमें चाहिए एक फ्लायर, तो फ्लायर के लिए है सबसे बढ़िया पेट्राडोन, ठीक है। तो चलो भाई अब हमारा पहला PET जो है आ चुका है और इसका लेवल जो है हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। तो इसका लेवल बढ़ाने के लिए हमें इसकी इन्वेंट्री खोलनी है और मैं इसके स्टेमिना में दूंगा क्योंकि इसका स्टेमिना बहुत ज़रूरी होता है। और एक चीज़ दिखाता हूँ यार, मैं जब इसका लेवल अप करता हूँ ना तो ये डांस करता है, देखो कैसे डांस करेगा। आ, चलो मैं इसका लेवल अप करता हूँ, मैं इसका थोड़ा सा वजन बढ़ा देता हूँ। ये देखो कितना खुश हो जाता है ये <laughs> भाई, ये चीज़ बहुत बढ़िया लगती है यार मुझे। तो दो सौ पंद्रह लेवल की हो चुकी है मोटी हमारी। तो गाइज इसकी एक खासियत होती है इस डायनासोरस की कि ये बेरीज फार्म करता है और प्लस ये थैच फार्म करता है। और अगर आप ऐसे बटन दबा के रखते हो ना तो ये चार्ज करता है और भाई ये किसी को भी उड़ा सकता है सामने आने वाली चीज़ को। देखो देखा, अरे भाई बिल्कुल ख़तरनाक चीज़ है एकदम भाई, इसका मुकाबला नहीं है सच बताऊं तो। तो गाइज इसमें एक बोला का मोड है जिसको बोलते हैं सिटी बोला। अब ये क्या होता है कि ये बोला ना रीयूजेबल होता है, मतलब ये ख़त्म नहीं होता कभी भी ये वाला बोला। तो ये वाला बोला इसीलिए मुझे बहुत पसंद है। देखो इसको जितनी भी मैं यूज़ करूँगा ना ये उतना ही रहेगा मेरे पास। देखो बोला जो होता है ना ऐसे फंसाने के लिए होता है और ये ख़त्म नहीं होगा, इन्फानाइट रहेगा मेरे पास। तो ये मोड मेरे को बहुत अच्छा लगा था इस सर्वर का कि बार बार बनाना नहीं पड़ेगा यार, आके एक ही बार ही बनाओ और फिर काम चल चलाते रहो उसी से ही। तो भाई चलो हम देखते हैं कोई अच्छा सा पेट्राडोन ढूंढते हैं। और भाई पेट्राडोन को टेम करने के लिए मुझे थोड़ा सा चाहिए होगा, आ, मुझे फूड चाहिए होगा, मीट चाहिए होगा, मतलब मुझे थोड़ा सा, तो मुझे कुछ डायनोस को मारना पड़ेगा। तो मैं इसको मार लेता हूँ भाई अपने पैरासोरस को, बेचारे को। वैसे ये किसान भाई है ये, मतलब ये किसी पे अटैक नहीं करता, बस ये भाग जाता है डर के अब, लेकिन भाग तो पाएगा नहीं। मैंने इसके पैर बांध दिए हैं बोला से, और देखो इसके हेड पे मार रहा हूँ तो कितना ज़्यादा डैमेज आ रहा है, और बॉडी पे मारूंगा तो कम आएगा, है ना। तो इसमें भी हेड शॉट होते हैं भाई। <laughs> ठीक है, मरने वाला है ये।
मर गया। तो मुझे मैं इससे मीट ले लेता हूँ और मीट हमारा पेट्राडोन को टेम करने में मदद करेगा। तो बस अब मुझे एक पेट्राडोन ढूंढना है अच्छे से लेवल का और फिर हमारा काम हो जाएगा। तो यार मैं ऐसा करता हूँ, पेट्राडोन का ना सैडल बना लेता हूँ, मैं बैठ के आऊँगा सीधा वहाँ से उसके ऊपर से, है ना, वरना मुझे उसको भी फॉलो करवा के लाना पड़ेगा। थोड़ा पानी पी लिया मैंने। तो पेटेराडोन का सैडल भी जो है हमारा आ, इसमें बन जाता है हमारे इन्वेंट्री में। तो चीटिन चाहिए उसका सैडल के लिए, देखता हूँ मेरे पास चीटिन है क्या नहीं है। ओके मेरे पास चीटिन था तो भाई बन गया। अब चीटिन क्या होता है, चीटिन एक तरह का शैल होता है जो डाय डायनोज को खुरच के मिलता है। तो इसमें बहुत सारे डायनोज होते हैं जो चीटिन देते हैं आपको। तो सैडल हमारे पास आ गया है पेट्राडोन का। अब हमें पेट्राडोन को ढूंढना है, बेहोश करना है, उसकी इन्वेंट्री में फूड डाल के उसको टेम करके लेके आना है। अब भाई देखो अच्छे लेवल का पेट्राडोन तो मुझे पता नहीं मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, मेरे पास गिलास भी नहीं है, बट मैं कोशिश करूँगा कि एक अच्छा लेवल मिल जाए तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। ओके यहाँ पे एक पेट्राडोन उड़ तो रहा है, चलो इसको मैं बैठने का इंतज़ार करता हूँ, इसको बोला से फंसाएंगे और इसको इसका लेवल चेक करेंगे, ठीक है। और यार सामने एक ड्रॉप भी है, मुझे ड्रॉप लूट लेना चाहिए। मैंने सुना है कि इस सर्वर में जो है ड्रॉप के अंदर बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मिलती हैं। तो चलो भाई मैं ना ड्रॉप लूट ही लेता हूँ यार, एक ड्रॉप। बस वहाँ पे यार वो थोड़ा खतरे वाला एरिया है, वहाँ पे मुझे कोई मार ना दे। तो गाइज एक बात और बतानी कि ड्रॉप को लूटने के लिए ना लेवल चाहिए होते हैं, जो कि मेरे तो देखो मैक्स लेवल है, मैं वन वन फिफ्टी का हो चुका हूँ और वन फिफ्टी इसमें मैक्स लेवल होता है। तो इस ड्रॉप को खोलने के लिए चालीस लेवल चाहिए होता है, तो चालीस नहीं पता नहीं चाहिए होता है, तो मेरे पास तो है वो लेवल। और भाई ये देखो मार के चला गया। अरे नहीं मार के नहीं, वो मेरी इन्वेंट्री से फूड चुरा के ले गई। और गाइज मुझे थोड़ा सा सामान मिला है, और भाई वो मेरी इन्वेंट्री से फूड ऐसे कैसे चुरा के ले गई। देखो ये रही तेरी ऐसे के तैसे, रुक जा तुझे भी बताता हूँ, तेरे को बोला से पकड़ूंगा। ये गाइस चोर होती है और ये सामान चुरा लेती है आपके इन्वेंट्री से। ये देखो ये मेरी मेरी इन्वेंट्री से मीट चुरा के ले गई है। वो ये बोला में क्यों नहीं फंस रही भाई? हाँ फंस गई। अब भागना कहाँ भागेगी। ये देखो गाइस ये चोर होती है, पता है, ये सामान चुरा लेती है आपके इन्वेंट्री से। अब मैं इसको मारूंगा ना तो मुझे मेरा सामान मिल जाएगा। वैसे तो ये मी, इसने मीट चुराया था, तो मीट तो मुझे नहीं मिलेगा क्योंकि ये खाने की चीज़ को जो है ना खा जाती है। देखो नहीं नहीं मिल गया मुझे। ओके देखो मेरा मेरे को मीट मिल गया, इसने मीट चुराया था। तो भाई ये चोर होती है एक नंबर की, इससे बच के रहना आप। ये आपका सामान भी निकाल लेती है इन्वेंट्री से अगर कीमती सामान हुआ। और ये वाली एक्स बहुत बढ़िया है यार, देखो इसका डैमेज बहुत अच्छा है भाई, तीन सौ कुछ समथिंग है। तो इसको रखेंगे हम, इससे हम ज़्यादा सामान निकाल सकते हैं। और बाकी पेटेराडोन ढूंढते हैं हम अपने आसपास।
तो भाई ये पेट्राडोन नीचे आ गया, अब मुझे इसको बोला मारना है और मैं इसको थोड़ा दूर से बोला मारूंगा। अबे यार उड़ रहा है ये, अबे नहीं भाई नहीं, अरे यार ये भाग गया यार। <laughs> यार मैं थोड़ा लेट हो गया आने में। क्या मैं इसको इतनी दूर से पकड़ सकता हूँ? नहीं यार ये बच जाता है बोला से। वो नीचे आ रहा है ये। ओके फंस गया बोला में। ओ भाई ये नब्बे लेवल का है भाई, not bad. नब्बे लेवल का हम ले सकते हैं और इसकी मदद से फिर हम हाई लेवल का भी ढूंढ सकते हैं। तो भाई अब मुझे क्या है, इसको फटाफट से बेहोश करना होगा। ओके ये बेहोश हो गया, अच्छा हुआ ये कम लेवल का था। तो भाई अब मुझे बस इसका थोड़ा सा फूड डाउन होने का वेट करना है और मैं जल्दी से ना एरो स्विच कर लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे इसको तंग करने के लिए बहुत सारे डायनो आएंगे छोटे छोटे, जो मेरा टेमिंग ख़राब कर सकते हैं। वैसे हमें यार क्रिस्टल चाहिए, क्योंकि हमें ना ये बनाना है ग्लास। देखो हमें ग्लास बनाना है, ग्लास के लिए क्रिस्टल चाहिए हमें, और दो क्रिस्टल लगेगा और हमारे पास क्रिस्टल एक भी नहीं है। तो भाई क्रिस्टल मुझे नहीं पता इस मैप में कहाँ पे मिलते हैं, ढूंढने पड़ेंगे मुझे। और ढूंढने के लिए मुझे एक फ्लायर चाहिए ताकि मैं ऊपर से देख सकूँ कि क्रिस्टल है कहाँ पे। ट्राइसोसोरस मरा हुआ है, तो भाई इसका मीट मैं निकाल सकता हूँ। ओ भागो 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 भागो, अल्फा रैप्टर भाई ऐसा कैसे हो गया? ओ भाई मेरे को दिखा क्यों नहीं वो दूर से? भाई अल्फा रैप्टर है वो। गाइस जो अल्फाज होते हैं ना वो बहुत ही खतरनाक होते हैं। मैं इनको मार देता हूँ यार ये, वरना मेरे टेमिंग को पक्का ख़राब करेंगे ये। और मैं इसको मार देता हूँ भाई, मर गया। और भी है क्या? चलो और नहीं है। क्या था इसकी इन्वेंटरी में? चश्मा। ओह मुझे चश्मा मिला भाई यार, वेरी नाइस। चश्मा पहन सकता हूँ मैं। ओ भाई ये कैसा लग रहा है। <laughs> ओ भाई ये देखो कैसा लग रहा है गाइस चश्मा। <laughs> ओ भाई बहुत बढ़िया यार, चश्मे में तो ये एकदम ही खतरनाक लग रहा है। देखो चश्मा पहना हुआ है। अरे भाई बाबा जी चश्मा पहन लिया। तो चलो यार चश्मा बढ़िया लग रहा है। और उस रैप्टर से मुझे दूर रहना पड़ेगा, वो एक अल्फा रैप्टर है और वो बहुत ही खतरनाक होता है। एक तरह से ये लगा लो उसमें दस रैप्टरों की पावर होती है, ठीक है। अल्फा बहुत खतरनाक होते हैं, उनसे आप दूर ही रहना। और इनको पहचानने का एक तरीका होता है, इनके अंदर से रेड रेड कलर का जो है स्मोक निकल रहा होता है, ठीक है। वो देखो रेड रेड कलर का स्मोक निकल रहा होता है इनके अंदर से, तो इनसे दूर ही रहना भाई, ये बहुत खतरनाक होते हैं। रैप्टर तो वैसे भी खतरनाक होते हैं और ऊपर से अल्फा रैप्टर तो भाई दूर ही रहो इनसे तो। और तो गाइज मुझे एक मेरे सब्सक्राइबर ने बताया कि इसको टर्मिनल नहीं, इसको ऑब्सलीक बोलते हैं। तो ये ऑब्सलीक है और यहाँ से हम दूसरे मैप में जा सकते हैं, दूसरे ग्रह पे जा सकते हैं, ऐसा आप बोल सकते हो। और इसमें बहुत मस्त मस्त मैप है, बहुत मस्त मस्त ग्रह है जहाँ पे हम एक्सप्लोरिंग के लिए जाएंगे। और भाई वहाँ के डायनोज भी बिल्कुल डिफरेंट है, मज़ा आ जाएगा आपको यार देख के, मज़ा आ जाएगा सच में। बहुत एक्साइटेड गेम है। और मैंने फास्ट सर्वर इसलिए चूज़ किया है गाइस क्योंकि इस गेम इस गेम का एक मैप को पूरा करने में बहुत टाइम लग जाता है, पाँच पाँच चार चार महीने लग जाते हैं, छः छः महीने लग जाते हैं एक मैप को पूरा करने में। और मुझे तो कम से कम छः सात मैप कंप्लीट करने हैं, तो भाई मैं इतना लंबा टाइम नहीं ले सकता, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा फास्ट सर्वर को चूज़ किया है। और वैसे ये इतना भी फास्ट नहीं है, ठीक ठाक है बस, ऑफिशियल का तीन गुना दो गुना है बस, ये समझ लो, ठीक है। तो और इसमें कुछ चीज़ें हैं जो थोड़ा आसान कर देती है सर्वर को आपको। तो गाइज़ हमारा पहला फ्लायर जो है आ चुका है, तो और इसका नाम भी मैं देने वाला हूँ फर्स्ट फ्लाई। तो गाइज़ हमारा पहला जो है आ चुका है फ्लायर। और गाइज़ मैं इसको सैडल पहना देता हूँ फटाफट, क्योंकि यहाँ पर एक मुसीबत आ गई है और मुझे इसका वेट जो है बढ़ाना पड़ेगा जल्दी सी। और ये इसका वेट है, बढ़ा देता हूँ, ठीक है बढ़ गया। तो गाइज़ देखो मुसीबत क्या है, देखो ये रही मुसीबत, नीचे ही है मुसीबत हमारे घर के। देखो वो रही, रैप्टर आ गया है यहाँ से कहीं से, पता नहीं कहाँ से आ गया है रैप्टर। और भाई ये बहुत ख़तरनाक होता है। और मैं इसका स्टेमिना बढ़ा देता हूँ क्योंकि स्टेमिना जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है इसके लिए। तो यार ये रैप्टर पता नहीं कहाँ से आ गया यार मेरे घर के पास, और इसको मारना पड़ेगा यार। और ये बहुत ही ख़तरनाक होता है भाई। और गाइस देखो अब हम जो है फ्लाई कर सकते हैं, उड़ सकते हैं और ड्रॉप वगैरह लूट सकते हैं। तो देखो भाई ये है अल्फ़ा रैप्टर, बच के रहना इससे, ठीक है, वरना मिलेगी मौत। ओ ये मगरमच्छ कहाँ से आ गया यार हमारे घर के पास। ओके तो हम मगरमच्छ को भी टेम कर सकते हैं भाई, इसका मतलब। देखो ये रहा पानी के अंदर है ये मगरमच्छ। बट यार पहले तो हमें थोड़ा सा क्रिस्टल चाहिए होगा, तो भाई क्रिस्टल को लेंगे हम बाद में। अभी तो गाइस हमें देखो अपना फ्लायर मिल चुका है, कितना मस्त लग रहा है उड़ता हुआ। तो भाई बहुत बढ़िया यार, मज़ा आ गया यार, एक नंबर। तो भाई अब हम उड़ सकते हैं और हम चीज़ें जो है ला सकते हैं कहीं से दूर दूर से, है ना। तो गाइज मैं एक ड्रॉप के पास आया हूँ और भाई इस ड्रॉप को लूट लेते हैं यार, देखते हैं इसमें क्या मिलता है, कुछ तो अच्छा मिलेगा इसमें।
ओके, इसमें थोड़े से डार्ट मिले हैं मुझे और एक पेट्राडोन का सैडल मिल गया भाई। यार ये तो बहुत ही बढ़िया हो गया। तो हम भाई ये वाला सैडल लगा देते हैं यार, ये थोड़ा ओपी वाला सैडल मिला है हमें। अच्छा डैमेज है इसका, मतलब इसका डैमेज लेवल अच्छा है इस वाले का। तो गाइस सामने एक और ड्रॉप है यार, ये ड्रॉप भी लूट लेते हैं हम भाई। अब ड्रॉप लूटना अपने लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि ड्रॉप्स में ना बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मिल जाती है आप लोगों को। बस आप चेक कर लेना ड्रॉप के आसपास कोई भी वाइल्ड डायनो ना हो, कभी आप उतरो और उतरते के साथ वो आप पे अटैक कर दे। और भाई ये ड्रॉप ना बहुत ओपी लगते हैं यार, देखो इसमें क्या मस्त चीज़ मिली है अपने को। ओके, अपने को सैडल वैडल भी मिल गया है यार। एक दो चीज़ और थी उसके अंदर छूट गई। अरे भाई ये यार अनफॉलो ब्रो, अनफॉलो ऐसे नहीं। अच्छा मैंने इसको सेटिंग नहीं दिया था जब ही उड़ गया ये ऊपर। तो भाई थोड़ा वाइल्ड डायनो से बच के बस आप लोग ड्रॉप लूटना। और ड्रॉप कितने मस्त लगते हैं यार, ऐसा लगता है जैसे कोई स्पेसशिप आ गई हो भाई, उसके अंदर से आवाज़ ऐसे आती है ना जैसे फट जाएगा वो, बम ऐसे आवाज़ आती है। और मैं यहाँ पे स्नो की साइड आ गया हूँ भाई, और यहाँ पे मैं मर भी सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे ठंड लगनी शुरू हो जाती है। और यहाँ पे मैमथ वगैरह होते हैं भाई, क्या मस्त लग रहा है यार मैमथ। सो गाइज अभी हम अपने घर आ चुके हैं और यार बहुत सारा सामान जो हमने लूट लिया है और हमने ड्रॉप वगैरह भी लूटे हैं जैसा कि आप लोगों ने देखा। और यार गाइज अगर आपको आज का सीरीज़ अच्छा लगा हो तो भाई प्लीज़ लाइक कीजिए वीडियो को, और हमारा फ्लायर मस्त लगा हो तो यार वो भी अप्रिशिएट कीजिए और लाइक वाइक कीजिए और और कमेंट करके बताइए कि भाई आप नेक्स्ट वीडियो में क्या चाहते हो कि हम क्या टेम करें। वैसे तो यार मुझे अपना ग्लास बनाना है पहले तो यार, पहले तो हम ग्लास बनाएंगे अपना, जिससे कि हम डायनोज का लेवल वगैरह देख सकें और एक अच्छे से लेवल का पटेराडोन पकड़ेंगे। मैंने <clears throat> मैंने इस वाले पटेराडोन का इसलिए नाम नहीं रखा क्योंकि हम हाई लेवल का डायनो पकड़ेंगे, उसी को ही एक अच्छा प्यारा सा नाम देंगे। तो गाइज़ आज के लिए इतना ही। I hope कि आप लोगों को मज़ा आया होगा, और भाई मज़ा आया तो प्लीज़ यार लाइक कीजिए और वीडियो को कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और मिलते हैं ऐसे ही बढ़िया बढ़िया से एपिसोड के साथ। सो बाय बाय, छाओ छाओ।